दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि AngelOne के मोबाइल ऐप में चार्ट की सेटिंग्स को कैसे रीसेट करते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको AngelOne का मोबाइल ऐप ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको वॉच लिस्ट को ओपन कर लेना है। अब इस वॉच लिस्ट में आप किसी भी स्टॉक के ऊपर क्लिक कीजिए, जैसे कि मैं यहाँ आर वी एन एल के ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ चार्ट्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये पेज ओपन होगा। अब आपको यहाँ पर ऊपर की साइड एक रो दिखाई देगी। अब आपको इस रो को लेफ्ट स्वाइप करना है। लेफ्ट स्वाइप करने के बाद आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये पेज ओपन होगा। अब आपको यहाँ बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में थ्री डॉट्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ अप्लाई डिफॉल्ट्स का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ओके पर क्लिक करना है। तो दोस्तों, अब आपके चार्ट की पूरी सेटिंग्स रीसेट हो चुकी है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए Wealth pool चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।